प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
हम लोग पिछले कुछ हफ्तों से, बल्कि एग्जैक्टली कहा जाए तो तीन हफ्तों से परमेश्वर के वचन में आदम और हव्वा की परीक्षा के बारे में जो चरित्र कहानी है उसका अध्ययन कर रहे हैं और अभी भी हम कहीं नहीं पहुँचे हैं। ये मैंने इसलिए याद दिलाया कि हम सब लोग परमेश्वर के वचन में जो चरित्र कहानियाँ हैं उनको अक्सर काफी हल्के से लेते हैं। मैंने बताया था, कई बार लोग बच्चों को कहानी सुनाते हैं तो प्रभु के वचन के महान नायकों के बारे में ऐसे अपमानजनक शब्दों का प्रयोग करते हैं कि समझ में नहीं आता कि ये लोग परमेश्वर के वचन को परमेश्वर का वचन समझते हैं या कचरे की टोकरी में फेंकने लायक कोई कागज का पन्ना समझते हैं। परमेश्वर के वचन में जो चरित्र कथाएँ हैं वो बच्चों को पूरी गंभीरता के साथ सुनाना जरूरी है और इसलिए सिर्फ एक चरित्र कथा, आदम और हव्वा की जो परीक्षा हुई थी और परीक्षा में वे लोग असफल हो गए थे, जस्ट उसके बारे में मैंने तीन हफ्ते आपको बताया। अभी भी विषय समाप्त नहीं हुआ, जो इस बात को बताता है कि प्रभु के वचन की हर चरित्र कथा में इतने सारे पाठ छुपे हुए हैं कि यदि हम अपने बच्चों को इन कहानियों का असली मतलब सिखाना चाहते हैं और यदि इन कहानियों में जो नैतिक और आत्मिक पाठ छुपा हुआ है, यदि ये पाठ सिखाना चाहते हैं तो उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। हम लोग एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहाँ सब कुछ इंस्टेंट है, सब कुछ। मेरे बचपन में तो इंस्टेंट सिर्फ एक चीज उपलब्ध हुआ करता था, इंस्टेंट कॉफी।
लेकिन आज हर चीज इंस्टेंट है। पिछले दिनों ये मैं 2013 की बात कर रहा हूँ, जब मैं चंबल इलाके में प्रचार के लिए गया तो हर साल जैसा मैं करता था, मैंने भाई रंजीत से कहा कि मुझे एक किलो काला नमक चाहिए। तो उसने कहा कि सर शाम को दिलवा देंगे। शाम को वो भाई रंजीत कहीं गए, बाहर आए, आके मेरे सामने एक पैकेट रखा, उसमें तो पाउडर था गुलाबी रंग का। मैंने कहा कि ये क्या लाए? तो बोला कि सर काला नमक आप ले जाएँगे, पीसेंगे, अब तो पिसा पिसाए आता है। मैं अक्सर ग्वालियर से इस तरह की कई चीजें लाया करता था, खासकर जड़ी बूटियाँ। आज स्थिति यह है कि इनमें से किसी भी जड़ी बूटी को घर लाकर पीसने पिसवाने की जरूरत नहीं है, सब पिसे पिसाए मिलते हैं। इंस्टेंट युग में जीने के कारण हमारी आदतें काफी बर्बाद हो गई हैं और प्रभु के वचन को भी हम इंस्टेंट समझना चाहते हैं, इंस्टेंट समझाना चाहते हैं। याद रखें, आत्मिक जीवन में सिर्फ एक बात इंस्टेंट होता है और वो है उद्धार। जिस क्षण हम प्रभु यीशु के पास जाकर प्रभु से कहते हैं कि हे प्रभु, मैं पापी हूँ, आपने मेरे पापों के लिए सूली पर सजा भुगत ली, मेरे पाप क्षमा कर दीजिए, आज मैं आपको मुक्तिदाता ग्रहण करता हूँ। तो जैसे ही आप बोलते हैं कि आज मैं आपको मुक्तिदाता ग्रहण करता हूँ, उसी क्षण, तत्क्षण, इंस्टेंटली आपको उद्धार मिल जाता है। लेकिन उसके पहले या उसके बाद कोई चीज इंस्टेंट नहीं है। उसके बाद जो काफी लंबा आत्मिक जीवन है उसमें कुछ भी इंस्टेंट नहीं है, उसमें बड़ी मेहनत लगती है। इतना ही नहीं, आपको इंस्टेंट उद्धार जो दिया गया, तत्क्षण जो उद्धार दिया गया, उसके लिए पुत्र परमेश्वर को मनुष्य रूप धारण करके तैंतीस साल दुनिया में रहकर भूख प्यास और हर तरह की शैतानी परीक्षा का सामना करना पड़ा था। तो हमको इंस्टेंट उद्धार देने के लिए जो कीमत चुकानी पड़ी थी वो इंस्टेंट नहीं था, और अंतिम क्षणों में वो कीमत इतनी भयानक कीमत थी कि प्रभु ने घुटने टेक कर अपने पिता से याचना की कि हे पिता, आपकी दया हो तो इसे मेरे सामने से हटा दें।
जिस कार्य के लिए प्रभु आए थे, इवन उस कार्य के लिए प्रभु ने इस तरह से प्रार्थना की। तो हमको इंस्टेंट यदि उद्धार मिलता है तो वो इंस्टेंटली उसका कार्य नहीं हुआ था, इसको याद रखें। और इस कारण आत्मिक जीवन में हर चीज तत्क्षण करने की जो आदत है या तत्क्षण मिल जाए इसकी जो इच्छा करते हैं, यह गलत है। बच्चों को भी प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ आप सुनाना चाहते हैं, यदि आप तत्क्षण पढ़ के तत्क्षण सुनाना चाहते हैं तो ना तो प्रभु के, ना तो उन चरित्र कथाओं को आपने समझा है, ना ही आप बच्चों को सही रीति से समझा सकते हैं। यदि आप अपने बच्चे को प्रभु का वचन सुनाने के मामले में गंभीर हैं, और मैं प्रभु से विनती और याचना करता हूँ कि प्रभु, आज जितने माँ-बाप यहाँ प्रभु का वचन सुन रहे हैं, जितने संडे स्कूल टीचर प्रभु का वचन सुन रहे हैं, जितने एल्डर प्रचारक आदि प्रभु का वचन सुन रहे हैं, बल्कि हम में से हर व्यक्ति को प्रभु के वचन के बारे में या प्रभु के वचन की चरित्र कथाओं के बारे में दूसरों से बोलना पड़ता है। इसलिए सभी लोगों के बारे में प्रभु से मेरी याचना है कि प्रभु, हम लापरवाह, निकम्मे, कामचोर आपके बच्चे, हमारी मदद कीजिए कि हम इस बात को समझें कि आत्मिक जीवन में तत्क्षण कुछ नहीं होता है, हमें हर बात के लिए मेहनत करनी होगी और वो मेहनत सिर्फ एक दिन के लिए या दो दिन के लिए नहीं, जीवन भर करना होगा। हे प्रभु, ये समझकर मेहनत करने के लिए मेरे भाई और बहनों की मदद करें, ये मेरी प्रार्थना है। और जब मैं आपको बोल रहा हूं तो मैं ये समझा, ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि ये सिर्फ सिद्धांत नहीं है, मैं अपने स्वयं के जीवन में इसको प्रैक्टिस करता हूं। मैं ये जो आदम हव्वा की परीक्षा के बारे में आपको बता रहा हूं, इस विषय पर आप लोगों से बात करने के पहले हफ्तों इस विषय पर मनन करके सबसे पहले तो पेपर पर लिखा, दस पंद्रह पन्ने लिखे, उसके बाद उसको टाइप किया। टाइप करने पे स्पेस कम हो जाता है, इसके बावजूद अभी मेरे सामने ग्यारह पन्ने हैं जिनमें मैं आठवें पन्ने पे अभी पहुँच पाया हूँ। यह खत्म नहीं हुआ।
जो विषय मुझे पढ़ाना है, मैं बड़ों को पढ़ा रहा हूँ इसलिए कि वे ये पहचान सके कि बच्चों को कैसे पवित्र वचन की चरित्र कथाएँ सुनानी है, इसलिए उस विषय पर सोचता रहा, मनन करता रहा और फाइनली क्या हुआ कि प्रभु ने उस विषय पर अतिरिक्त प्रकाश दिया। चर्च में बैठकर मैं उसी विषय के ऊपर आदम हव्वा की परीक्षा के बारे में सुन रहा था। अचानक प्रभु की आत्मा ने मुझे अतिरिक्त प्रकाश दिया और जैसा मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, आपके मन में पवित्र आत्मा प्रकाश दे, उसको तुरंत नोट कर लें, क्योंकि एक घंटे के बाद आप उसको याद नहीं कर पाएँगे। यकीन मानिए, मैं एक लेखक हूँ और दो या चार दिन का लेखक नहीं हूँ। मैंने लेखन का आरंभ किया था जब मैं पांचवी कक्षा में पढ़ता था, 1965 में, जिसका मतलब है कि उन 2025 में कितने साल हो जाएँगे? 60 साल हो जाएँगे। इतने साल से मैं लिख रहा हूँ और इसलिए मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इवन जो समर्पित लेखक है उनको भी जो प्रकाश मिलता है मन में, यदि वे तुरंत लिख नहीं दें तो घंटे भर के बाद वो आपके दिमाग से उड़ जाएगा। चर्च में बैठ के जैसे ही वो प्रकाश मेरे मन में आया, मैंने उसको नोट कर लिया और आज शाम को जब कंप्यूटर के सामने आया तो यहाँ पर लाकर रख दिया, जिससे कि इस पाठ के अंत में ये पाठ भी मैं जोड़ जोड़ सकूँ। डायरी को बड़ी गंभीरता से लें। मैं काफी साल डायरी यूज करता था, लेकिन मैंने आपको बताया कि अब तो ए फाइव, ए फोर साइज का आधा होता है। ए फाइव साइज ये मेरे पास चार छह हैं, एक या दो नहीं। एक थैले में रहता है, एक डाइनिंग टेबल पे रहता है, एक या दो यहाँ लाइब्रेरी में, एक या दो नीचे मैं जिस कंप्यूटर पर बैठता हूँ वहाँ पर। इतने सारे क्लिपबोर्ड क्यों आप पूछेंगे? इसलिए कि जब भी मैं प्रभु के वचन के समक्ष बैठता हूँ या कोई व्यक्ति प्रभु के वचन से कुछ भी बोले तो अचानक प्रभु का आत्मा मुझे उस विषय में अतिरिक्त प्रकाश प्रदान करते हैं और मैं नहीं चाहता कि वो अतिरिक्त प्रकाश नष्ट हो जाए। और मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, आप पूछेंगे कि इतने सारे जो आपको, आप जो नोट्स लिखते हैं वो तो जिंदगी में कभी काम नहीं आएँगे, यूज नहीं कर पाएँगे, बिल्कुल नहीं यूज कर पाएँगे। मेरे पास इस समय जितने लिखे हुए नोट्स है उसमें दस, शायद दसवां हिस्सा भी मैं लिख नहीं पाऊँगा। आप कहेंगे फिर तो ये तो बड़ी बर्बादी हुई। नहीं, बड़ी बर्बादी नहीं हुई। जब हम भविष्य के लिए पैसे की बचत करते हैं तब ये देख के नहीं करते कि प्रतिदिन खाने के लिए कितना चाहिए, उससे फूटी कौड़ी ज्यादा मत जमा करो, बल्कि ये सोच के करते हैं कि जितना जमा कर सकते हैं उतना करो। आत्मिक जीवन में भी यही नजरिया होना चाहिए कि जितना प्रकाश मिले उसको नोट कर लो। दूसरी बात, जिसके पास इस तरह के तमाम नोट्स हैं उस व्यक्ति को हमेशा प्रभु का वचन खोलकर बोलने के लिए कुछ ना कुछ रहेगा। इसका भी एक उदाहरण दूँ। कल मेरी मंडली में एक बुजुर्ग भाई की मृत्यु हो गई सुबह तीन बजे के आसपास। छह बजे के आसपास मुझे खबर मिली और मेरा अनुमान है कि मुँह धो के चाय वाय पी के सात बजे के आसपास मैं वहाँ चला गया। जाके सबसे मिलके आंटी को, बच्चों को तसल्ली दे के घर वापस आया। उसके बाद वाइफ को लेके गया, आराम से वहाँ डट लिए। अचानक अनाउंसमेंट हुआ कि अब डॉक्टर जॉनसन फिलिप दस मिनट संदेश देंगे। देखिए, प्रभु के वचन से संदेश देना ये बच्चों का खेल नहीं है, ये मोनो एक्टिंग नहीं है। सड़क के किनारे बैठकर वो पठान जो है ताकत की दवा बेचता है, वो मुँह में जो कुछ आता है वो बोलता है। प्रभु के वचन से संदेश देना ऐसी बात नहीं है। प्रभु के वचन से आपको लोगों के सामने वह संदेश देना है जो पवित्र आत्मा आपको ऑलरेडी दे चुके हैं, और यदि पवित्र आत्मा ऑलरेडी आपको दे चुके हैं तो वो आपके हाथ में कहीं नोटेड होना चाहिए। इसके बाद फ-, कल फिर से ऐसा ही नाटक हुआ। दो बजे जो है उनका फ्यूनरल था, दो बजे चर्च पहुँचा। तो जैसा मैं सबसे सीनियर्स में से एक हूँ, तो तुरंत जो गाइड कर रहे थे उन्होंने कहा कि आप सबसे सामने जाके बैठ लीजिए। बैठ लिया, बाइबल खोला और ये डायरी वायरी खोल ली।
प्रोग्राम आरंभ हुआ। तीसरे या चौथे प्रोग्राम में अचानक मास्टर ऑफ सेरेमनी ने अनाउंस कर दिया, अब डॉक्टर जॉनसन संदेश देंगे। कल एक दिन में ये दो बार हुआ। प्रभु के वचन से संदेश देना कोई हँसी खेल नहीं है, मोनो एक्टिंग नहीं है। आपको वह संदेश देना है जो पवित्र आत्मा आपको दे चुके हैं। प्रभु की दया से सुबह ही मैंने अपनी डायरी खोलकर मृत्यु संबंधित विषयों के ऊपर प्रभु ने जो प्रकाशन दिया था उसको एक बार नोट कर लिया था। इसलिए अचानक जब 11 बजे के आसपास मुझे बुलाया गया, बिना नोटिस के 11 के आसपास बुलाया गया और उसके बाद बिना नोटिस के 3 बजे के आसपास बुलाया गया, तो उठकर प्रभु के जो बच्चे हैं उनसे बोलने के लिए मेरे पास 4 वचन थे और मुझे मन में इस बात का पूर्ण यकीन था कि मैं उनके सामने खोखले शब्द प्रस्तुत नहीं कर रहा, बल्कि उनके सामने वह संदेश प्रस्तुत कर रहा हूँ जो पवित्र आत्मा से मुझे प्राप्त हुआ है। इस कारण कल दोनों संदेश बिना नोटिस के मुझे देने प-, देने पड़े, कोई दिक्कत नहीं हुई। और याद रखें, फ्यूनरल में तो आप प्रभु के वचन से इधर उधर से उठा के कुछ भी नहीं बोल सकते। आपको विषय संबंधित बोलना होगा, मृत्यु संबंधित बोलना होगा, उद्धार संबंधित बोलना होगा, परिवार के लोगों को तसल्ली देने लायक बोलना होगा, और तमाम सारे अविश्वासी लोग वहाँ मौजूद होंगे, उनसे प्रभु यीशु का शुभ संदेश भी शेयर करना होगा। ये सब मैं क्यों कर पाया? इस आदत के कारण। लेकिन ये आदत सिर्फ फ्यूनरल के लिए नहीं है। प्रभु के वचन संबंधित जब भी हम मुँह खोलते हैं, हर बार मुँह खोलते हैं, उससे संबंधित आदत है ये। और उसमें भी एक औसत व्यक्ति के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है अपने बेटे या बेटी या अपने बच्चों के सामने मुँह खोलकर जब आप प्रभु के वचन से 4 शब्द बोलते हैं। इस कारण मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, डायरी मेंटेन करना आरंभ करें, बहुत जरूरी है। जितने माँ-बाप हैं, संडे स्कूल टीचर्स हैं, एल्डर्स हैं, बल्कि जितने लोग आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, सभी लोगों को प्रभु के वचित वचन की चरित्र कहानियों के बारे में दूसरों से बोलना पड़ता है। डायरी मेंटेन करें।
आज जो लोग सुन रहे हैं इनमें से कई ऐसे भी हैं जिनकी शादी होने जा रही है या जिनकी शादी हो चुकी है और वे अपनी अगली पीढ़ी का इंतजार कर रहे हैं, या ऐसे भी कई हैं जो मुझे वीडियो में दिख जाते हैं जिनके पास छोटे-छोटे बच्चे हैं, जिनसे कल को आप प्रभु के वचन की चरित्र कथाएँ जिनको सुनाएँगे। डायरी मेंटेन कर रहे हो क्या? डायरी मेंटेन कर रहे हो क्या? चरित्र कथाओं से जो पाठ है उसको लिख रहे हो क्या? आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल अभी तो शादी हो जाए। अरे बाप रे, शादी हो जाएगी तब तक तो बहुत देर हो जाएगी, अभी से लिखना शुरू करो। आप कहेंगे कि अभी तो आ, परिवार के बारे में हम सोच रहे हैं। अरे बाप रे, मैं कहूँगा बहुत देर हो गई है, सोचने से पहले ये सब काम कर लेना चाहिए था। तो आज जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं सबको पहली बात तो मैं याद दिलाना चाहता हूं कि आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है उसके बारे में मैंने तीन हफ्ते आपको बताया। अभी भी विषय खत्म नहीं हुआ। इसके दो कारण हैं। पहला कारण यह है कि परमेश्वर के वचन की हर एक चरित्र कथा में बहुत सारे पाठ छुपे हुए हैं और उनको पांच मिनट में बताया नहीं जा सकता। यह कोई इंस्टेंट कॉफी का युग नहीं है। दूसरी बात, यदि चरित्र कथाओं में इतनी सारी बातें छुपी हुई हैं तो उनको ग्रहण करने के लिए काफी समय अध्ययन के लिए देना पड़ेगा। मैं चाहता था कि आप सभी लोग इन बातों को याद रखें। पिछले हफ्ते मैं जो आखिरी बात बता रहा था वो ये है कि जीवन में सिर्फ दो ही मार्ग हैं। आदम और हव्वा की जो परीक्षा हुई थी और उस परीक्षा में वे लोग असफल हो गए थे, वो परीक्षा और बाद में जब परमेश्वर ने जीवन के वृक्ष का फल खाने से उनको वंचित कर दिया था, ये कथा हमको ये बात याद दिलाती है, चरित्र कथा, कि मनुष्य के सामने सिर्फ दो चॉइस हैं, मनुष्य के सामने सिर्फ दो मार्ग है, या तो जीवन के वृक्ष का फल खाओ या मृत्यु के वृक्ष का फल खाओ। इसके अलावा आपके सामने और कोई चॉइस नहीं है। आदम और हव्वा के सामने जीवन का वृक्ष था, उन्होंने बगिया से तमाम तरह के फल तोड़कर खाए थे, इसीलिए तो जीवित रहे थे। लेकिन प्रभु के वचन से ये बात स्पष्ट है कि उन्होंने जीवन के वृक्ष के फल को हाथ नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया? क्यों उनकी बुद्धि मारी गई थी?
इसमें कोई शक नहीं है कि बुद्धि मारी गई थी। क्यों उन्होंने मृत्यु के वृक्ष को चुना? बुद्धि मारी गई थी। आज यदि हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में हमारे चुनाव इस तरह के हों जो जीवन के वृक्ष के समान चुनाव हो, तो मैंने आपको पाँच बातें बताई थी जो हमारे जीवन में होनी चाहिए। बाइबल पठन, प्रार्थना, आत्मिक लोगों के साथ संगति, अलगाव और पवित्र जीवन। इसके विपरीत मृत्यु के जीवन पर यदि हम फोकस करते हैं तो बाइबल पढ़ने के बदले हम ऐसी चीजें पढ़ेंगे जो हमको नाश करते हैं। परमेश्वर से स्नेह के साथ प्रार्थना करने और संगति के साथ प्रार्थना करने के बदले यांत्रिक प्रार्थना करेंगे। आत्मिक लोगों के साथ संगति करने के बदले ऐसे लोगों के साथ संगति करेंगे जो हमको बर्बाद कर देते हैं। अलगाव के बदले हम ऐसे लोगों के साथ मिलेंगे जुलेंगे जो हमारे आत्मिक जीवन को अशुद्ध कर देते हैं। और पवित्र जीवन के बदले हम दुनियावी जीवन जीने लगेंगे। इतनी बातें मैंने पिछले हफ्ते आपको बताई थी। आगे आज इसी चरित्र कथा को समझने के लिए हमें अगली बात जो समझनी है वो ये है कि पिछली शताब्दी तक, बीसवीं शताब्दी तक जो बुरा था, गंदा था, हीन था, म्लेच्छ था, उसको दुनिया, विश्वासी छोड़िए, उसको दुनिया भी हीन और नीच और गलत और म्लेच्छ समझती थी, बोलती थी। लेकिन 21वीं शताब्दी में एक बदलाव आया है, और वो बदलाव यह है कि इस 21वीं शताब्दी में जो मलिन है, जो म्लेच्छ है, जो अपने आप में गंदा और अशुद्ध है, दुनिया उस चीज को, उस चीज का प्रचार करती है, उस चीज का अनुमोदन करती है। और सबसे अधिक अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे मसीही लोगों पर भी इसका असर पड़ा है। बहुत सारे मसीही लोगों पर। पिछले दिनों एक पति पत्नी, युवा पति पत्नी मेरे घर आए, मसीही हैं, विश्वासी है या नहीं ये अभी नहीं कह सकते, मसीही हैं। शादी हुए मुश्किल से छह महीने हुए होंगे।
चाय पे हमने उनका स्वागत किया, क्योंकि हमारे रिश्ते के रिश्ते में वो लोग पढ़ते थे और वो मुझसे मिलने के लिए आए थे। जब वे लोग आए, चाय की टेबल पर बैठे, तब मैंने ध्यान दिया कि वो आकर्षक स्मार्ट युवा अपनी नाक में एक रिंग डाले हुए है। अपन लोग खेती के लिए बैलों की नाक में छेद करके उसमें रस्सी डाल देते हैं। कई जगह रिंग डालने की परंपरा है। नाक के थ्रू जो रस्सी डालते हैं उसके द्वारा बैल को कंट्रोल किया जाता है, या नाक में रिंग डाल के बैल को कंट्रोल किया जाता है। ये अच्छा खासा जवान जो महीने में लाख डेढ़ लाख कमाता है, वो नाक में रिंग डाले हुए आया है घर में। इसके पहले मैंने देखा तब नहीं था, शादी के बाद ही शायद उसने ये किया था। चाय पीते समय मैंने उसके वाइफ को बहुत बधाई दी। वो बोली, क्यों अंकल आप बधाई क्यों दे रहे हैं? मैंने कहा, हम लोग तो नियंत्रण के लिए सिर्फ बैलों की नाक में इस तरह से रिंग डालते हैं। तुम बहुत होशियार हो कि तुमने शादी के तुरंत बाद पति की नाक में जो है रिंग डाल दिया। ये जिंदगी भर तुम्हारा गुलाम रहेगा। तुम कहोगे कि लेफ्ट जाओ तो लेफ्ट जाएगा, राइट जाओ तो राइट जाएगा। वो जवान बड़ा शर्मिंदा हो गया। मैंने उसके ऊपर किसी तरह की बुरी टिप्पणी नहीं की थी। कई लोगों को ऐसा लगता है कि यदि आप ऐसी चीज देखते हैं जो आपको पसंद नहीं है तो तुरंत कोई बुरी टिप्पणी कर दो। नहीं, ये गलत तरीका है। आज के युवा लोगों को सही दिशा दिखाने के लिए बुरी टिप्पणी करने के बदले ऐसी टिप्पणियां करनी पड़ती हैं जिससे उनको बुरा भी ना लगे, विषय भी समझ में आ जाए। तो बोला, नहीं नहीं अंकल, ये फैशन है इसलिए मैंने किया। तो मैंने कहा कि हाय रे फैशन, पता नहीं कल तुम आओगे तो शरीर में कहाँ कहाँ रिंग होगा। अभी तो मैं देख सकता हूँ कि कहाँ रिंग डाल रखा है, कल को आओगे तो शायद ऐसी जगह भी रिंग होगा या रिंग्स होंगे जो हम नहीं देख सकते, सिर्फ तुम्हारी बीवी देख सकती है। उसकी बीवी को ये हास्य इतना अच्छा लगा, पहली बार मिल रहे हैं, बहुत जोर से हंसी, बहुत जोर से हंसी। वो बोली कि अंकल आप हास्य बहुत अच्छा कर लेते हैं। मुझे भी अच्छा लगा कि मैंने विषय उसका अवतरण इस तरह से किया कि सांप भी मर जाए, लाठी भी ना टूटे।
इसके कुछ समय के बाद मेरी उनसे मुलाकात हुई। मुलाकात हुई तो नाक में रिंग नहीं था। ओ, मैंने कहा कि नाक के बदले कहीं ऐसी जगह तो नहीं पहुँचा दिया है जो मैं देख नहीं सकता। तो बोला नहीं नहीं अंकल, आ, उस दिन आपके घर आए थे, उसके बाद इसने कहा कि काहे को ये सब नाटक करते हो, काहे को दूसरों को देख के फैशन करें, इसको हटा दो, इसलिए मैंने हटा दिया है। मेरे कहने का मतलब यह है कि हम एक ऐसे युग में जी रहे हैं जिस युग में तमाम तरह के नाटक और नौटंकियाँ चल चुकी हैं, और ये नाटक और नौटंकी एक एक करके हमारे बच्चों को नई आदतें सिखा रहे हैं। इन नई आदतों में नाक में यदि कोई रिंग डाल लेता है तो वहाँ नैतिक जीवन से उसका कोई संबंध नहीं है। लेकिन वो उदाहरण मैंने आपको इसलिए बताया कि इस तरह के तमाम नए आदत बच्चों के बीच में आ रहे हैं, जिनमें बहुत सारे आदत उनके नैतिक जीवन को प्रभावित करते हैं। जैसे आजकल स्कूल सीनियर विद्यार्थियों के बीच में पार्टीबाजी का दौर चल चल पड़ा है, और जब पार्टियों में ये लोग जाते हैं तो कई सारी पार्टियों में उनको पीने के लिए जो पेय दिया जाता है उसमें नशीली दवाएँ मिला दी जाती हैं। कितने कितने युवा युवतियाँ हैं जो इस तरह से नशीली दवाओं के चक्कर में अपना सतीत्व अपना खो चुकी हैं। ये हो रहा है, स्कूल विद्यार्थियों के बीच में हो रहा है, कॉलेज विद्यार्थियों के बीच में तो बहुत हो रहा है। नई नई आदतें, नई नई भाषा, नई नई प्रकार की बातचीत। कल तक जो चीजें गलत समझी जाती थी, आज वही चीजें हमारे बीच में फैल रही हैं। और माँ-बाप भी ऐसे मूर्ख हैं, ऐसे मूर्ख हैं कि इनमें से कई लोग जब बच्चे इस तरह का काम करते हैं तो क्या उसमें क्या है ब्रदर, उसमें क्या है ब्रदर कह के उसको सही ठहराने की कोशिश करते हैं या उसका अनुमोदन करते हैं। कुछ साल पहले मैं एक जगह गया था विदेश में, जहाँ सामान्यतया लोगों को नाम लेकर पुकारा जाता है, अपने से बड़े हों तो भी उनको नाम लेकर बुलाया जाता है।
ऐसी एक जगह पर एक ब्रदरन परिवार में रात को मुझे उन्होंने इनवाइट किया। उन्होंने कहा कि हमारी तीन बेटियाँ हैं, उनके मन में प्रश्न ही प्रश्न हैं और ब्रदर एक रात हमारे साथ टिकेंगे तो वे लोग अपनी शंका समाधान कर लेंगे। मेरे जान पहचान के भाई थे तो मैंने सोचा चलो आ, शंका समाधान यदि मैं कर दूँगा तो शायद उनका जीवन बच जाए। तो शाम को पहुँचे, रात को खाने के लिए देर थी, बच्चियाँ जो है मेरे लिए चाय और स्नैक्स ले आए और हम लोग डाइनिंग टेबल पर ही बैठ लिए। मैं डाइनिंग टेबल पर बैठ के बात करना हमेशा पसंद करता हूँ क्योंकि सब लोग एक दूसरे को मुखामुख देख सकते हैं। तो राउंड डाइनिंग टेबल था, उस पे बैठ गए, मैं बैठ गया, तीनों बच्चियाँ बैठ गई, एक एक करके प्रश्न पूछने लगी। शुरू शुरू में तो काफी आ, हल्के से प्रश्न, इनोसेंट प्रश्न उन्होंने पूछे। उसके बाद धीरे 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 प्रश्न गंभीर होने लगे। उनकी मैयो किचन में काम करने के लिए चली गई थी, इसलिए बच्चियाँ खुलकर हर चीज पूछने लगी। लेकिन बच्चियों को पता नहीं चला, अचानक मैयो पीछे आके खड़ी हो गई और प्रश्न सुनने लगी। अचानक उसने अपनी बच्चियों को टोक दिया। बच्चियाँ मुझसे बार बार अंकल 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 कह के पूछ रही थी। टोक दिया कि ये अंकल अंकल क्या बला है, सीधे सीधे नाम लेके क्यों नहीं संबोधित करते। मैं याद दिलाना चाहता हूँ, मैं एक सीनियर प्रचारक हूँ। उन बच्चियों से उम्र में बहुत अधिक मेरी उम्र है, अनुभव और एजुकेशन भी मेरा बहुत है। इस कारण भारतीय संस्कृति के अनुरूप वे लोग इज्जत के साथ बोल रहे थे और उनकी मैयों को मजा नहीं आया। विदेश में रह के उस जनानी का दिमाग इतना खराब हो गया कि उसकी लड़कियाँ भारतीय संस्कृति के अनुरूप एक आदरणीय मेहमान से वार्तालाप कर रही हैं तो अपनी लड़कियों को बता रही है कि मूर्ख, आदर से थोड़ी बात करते हैं, अनादर के साथ बात कर। बच्चियों को यह सहन नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मॉम, हमको हमारी इच्छा पर छोड़ दीजिए। तब तक मैं और बच्चे इतने जो है हिल मिल गए थे और उनको मेरे प्रश्नों से मन में इतनी तसल्ली मिली थी कि उनके मन में मेरे प्रति आदर सौ गुना हो गया था। उन्होंने अपनी मैयों को वहाँ से भगा दिया। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, इन बच्चियों के मन में जो गलत फहमियाँ थीं, उन्होंने मुझसे जो प्रश्न पूछे, इसके लिए कौन अधिक जिम्मेदार है? बच्चियाँ जिम्मेदार थी या उनकी मैयो जिम्मेदार थी? वह मूर्ख औरत जो हिंदुस्तान में अमेरिका, हिंदुस्तान से अमेरिका जाकर जिसने चार फूटी कौड़ी कमा ली, यहाँ जब वो हिंदुस्तान में थी तब जिसके परिवार को खाने के लाले थे, आज उसने जो वहाँ कमाया उससे परिवार वाले भी तर गए, वो भी तर गई। लेकिन इन चार फूटी कौड़ियों को देखकर उसका दिमाग भी फिर गया। आदर, इज्जत, मर्यादा अपनी बच्चों बच्चियों को यह सिखा रही है कि मर्यादा जैसी कोई चीज नहीं होती है। और याद रखिए कि ये सब चीजें छोटी-छोटी बातों से सिखाई जाती है। ये तो प्रभु की दया है कि उन बच्चियों ने मर्यादा का उल्लंघन नहीं किया, लेकिन उन बच्चियों ने, उन बच्चियों के जीवन में जो प्रश्न थे, इन प्रश्नों के लिए बच्चियाँ जिम्मेदार नहीं थी। उनको दिशा देना जिस माँ की जिम्मेदारी थी, उसने अपनी बच्चियों को भ्रष्ट किया था। यही है जो मैं कह रहा था। हम जिस 21वीं शताब्दी में रह रहे हैं, इस 21वीं शताब्दी में मसीही परिवार में ही माँ-बाप अपनी मर्यादाएँ भूल गए हैं, अपनी सीमाएँ भूल गए हैं। अपने बेटे और बेटी के सामने जो नमूना रखते हैं, वो नमूना आत्मिक नहीं, संसार के अनुरूप है। जानते हैं क्यों? 21वीं शताब्दी में दुनिया हर घिनौने काम का अनुमोदन करती है, उसकी प्रशंसा करती है, और हम में से कई माँ-बाप कुछ लोग अनजाने, लेकिन बहुत सारे लोग जानकर उन्हीं बातों का अनुमोदन करते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनसे बच्चे यदि कोई प्रश्न पूछे तो उनके पास जवाब देने के लिए जवाब नहीं है। और इसलिए माँ-बाप होते हुए भी बच्चों की जरा सी बात का जवाब नहीं दे सकते, इसलिए अनावश्यक रूप से बच्चों को झिड़क देते हैं। एक दो तीन बार बच्चों को झिड़क दें तो उसके बाद उनके मन में जो कुछ आएगा वो आपसे नहीं पूछेंगे, वो अपने दोस्तों से पूछेंगे। उनके जो लुच्चे और लफंगे दोस्त हैं वे लोग उनको ऐसी उल्टी पट्टी पढ़ाएँगे, ऐसी उल्टी पट्टी पढ़ाएँगे कि वे बच्चे विश्वास और समर्पण से दूर हो जाएँगे। यदि कॉलेज में पढ़ने वाली या मान के चलिए कि टेंथ में पढ़ने वाली, इलेवेंथ में पढ़ने वाली, ट्वेल्थ में पढ़ने वाली आपकी बच्ची या आपका बच्चा आकर आपसे कहता है, मम्मी डैडी, मेरे क्लास में हर लड़के ने अपने लिए एक लड़की ढूंढ ली है, हर लड़की ने अपने लिए एक लड़का ढूंढा है और वे लोग एक दूसरे से बड़ी दोस्ती करते हैं और एक दूसरे के साथ समय बिताते हैं। मेरा कोई दोस्त नहीं है, मेरी कोई सहेली नहीं है, मैं क्या करूँ? क्या जवाब देंगे आप? अरे अरे ये तो बड़ी गंदी बात है, हम ऐसा थोड़ी करते हैं। इस तरह का बेसिर पैर का अर्थ शून्य डांट फटकार का जवाब आप देंगे तो आप अपने बच्चे के मन में जो असमंजस है उसको और बढ़ा देंगे और बच्चे को गलत रास्ते की ओर धकेल देंगे। आपके अंदर एक मसीही माँ या बाप, बड़े भाई, चर्च एल्डर, बाइबल टीचर या संडे स्कूल के रूप में आपके मन में इतनी अकल होनी चाहिए, और ये अकल तभी आएगी जब आप प्रभु का वचन पढ़ेंगे और पवित्र आत्मा का प्रकाश नोट डाउन करते चले जाएँगे। आपके अंदर इतनी अकल होनी चाहिए कि आप उस बच्चे से कहें, इधर आओ बैठो, तुमने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा है, आओ अपन जो है चाय पे चर्चा करते हैं। आराम से उस बच्चे के साथ बैठिए और उनसे पूछिए कि बेटा, ये लोग दोस्ती तो करते हैं, अपने दोस्तों के बारे में ये लोग आपस में जो बातें करते हैं, जैसे लड़के लड़के मिलकर अपनी गर्लफ्रेंड्स के बारे में जो बात करते हैं और लड़कियाँ लड़कियाँ मिलकर अपने बॉयफ्रेंड्स के बारे में बात करती है, बेटा या बेटी वो बातचीत तो तुम सुनते हो ना, सुनती हो ना? तो हाँ मामा, हाँ पापा सुनते हैं। एक बात बताओ, इन बातचीत में वे लोग अपने गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड्स के साथ यौन संबंधों की बात करते हैं या नहीं करते? करते हैं। एक बात बताओ, पवित्र बाइबल के अनुसार यौन संबंध दुनिया के हर व्यक्ति के साथ है या सिर्फ पति के साथ है या पत्नी के साथ है? आपके बच्चे को पहले से प्रभु के वचन का इतना ज्ञान होना चाहिए कि पूछते ही वो जवाब दे सके कि मामा, पापा, वो तो सिर्फ अपने जीवन साथी के लिए रिजर्व्ड है। आपका बच्चा उसके अंदर इतना दृढ़ निश्चय है क्या, इतना ज्ञान है क्या, दृढ़ निश्चय है क्या कि वो आपसे ऐसा बोल सके? और आपने अपने बच्चे को इतनी ट्रेनिंग दी है क्या कि आप बच्चे के साथ ऐसी बातचीत कर सकें और आपके मन में यकीन हो कि बच्चा सही जवाब देगा? जब आपका बच्चा कहता है कि मामा, पापा, आ, यौन संबंध तो सिर्फ अपने जीवन साथी के साथ है, तो उससे पूछिए कि बेटा, जब ये लड़के और लड़कियाँ इस तरह से गैरों के साथ यौन संबंध आदि की बात करते हैं तो बातचीत का कुछ फल निकलता है क्या, या ये सिर्फ कल्पना है? तो आपका बेटा या बेटी बताएगा कि मम्मा, मामा, पापा, वो लोग जो बातचीत करते हैं इनमें से कुछ लोग तो वैसा करते हैं और शायद बाकी लोग भी वैसा करेंगे। पूछिए अपने बच्चे से, बेटा तुम भी ऐसा ही करना चाहोगे क्या, तुम भी ऐसा करना चाहोगी क्या? इस तरह से अपने बच्चे को क्रमबद्ध तरीके से प्रभु के वचन से शिक्षा देनी है कि आज समाज में तुम्हारे सामने जो हो रहा है बेटा या बेटी, ये शरीर की अभिलाषा की पूर्ति का एक माध्यम है। आँखों की अभिलाषा, लड़कियों को देखकर लड़कों के मन में मोह, लड़कों को देखकर लड़कियों के मन में मोह, ये आँखों की अभिलाषा है बेटा। और उसके बाद ये लोग जो है दोस्त चुनकर जो करने की सोच रहे हैं, ये शरीर की अभिलाषा है। और प्रभु का वचन, आओ प्रभु का वचन खोलते हैं, फलाना पद खोलो। अब फलाना पद खोलो बोलने से पहले माँ बाप को मालूम तो होना चाहिए ना कि फलाना पद कहाँ है। मैं याद दिलाना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, बिना मेहनत के आप प्रभु के वचन से चार डिसेंट वाक्य नहीं बोल सकते हैं।
हम में से कई जो हैं उनकी आज हालत यह है कि अपने बच्चे के साथ गॉस्पेल नहीं शेयर कर सकते, बाकी बातें तो छोड़िए। मैं ऐसे कई माँ बाप को जानता हूँ जिनसे जब ये पूछा जाता है कि आपके बच्चे का उद्धार हुआ है क्या, मुझे नहीं मालूम। बाप रे, आपको ये मालूम है कि बच्चा क्या कपड़ा पहनता है, क्या खाना खाता है, और आपको ये नहीं मालूम कि वो अपना शाश्वत अनंत भविष्य कहाँ पर बिताएगा। आप कैसे माँ बाप हैं? आप माँ बाप हैं या जल्लाद हैं? जल्लाद तो सिर्फ शारीरिक जीवन को खत्म करता है, आप उसके आत्मिक जीवन को जो है नाश होने दे रहे हैं। कुछ हैं जो तुरंत बोल देते नहीं अभी उसका उद्धार नहीं हुआ। तो आपने कभी उसके साथ गॉस्पेल शेयर किया है क्या? जब मैं प्रश्न पूछता हूँ तो बहुत सारे माँ-बाप बड़ी लज्जा के साथ, कैसे शेयर करें ब्रदर, कैसे शेयर करें ब्रदर, मुझे शर्म आती है। मैं अक्सर पूछता हूँ, इन बच्चों के साथ बैठकर टीवी के ऊपर नंगा नाच देखते समय तुमको शर्म नहीं आती है? मिस इंडिया जिसमें सभी लड़कियाँ अधनंगी होती हैं, वो परेड करती हैं, देखने में आपको लज्जा नहीं आती है। उसके अलावा भी बहुत सारे आजकल कार्यक्रम आते हैं जिसमें अधनंगा नाच होता है, वो बच्चों के साथ बैठकर देखने में आपको लज्जा नहीं आती। मतलब आँखों की अभिलाषा की भी पूर्ति हो रही है, शरीर की अभिलाषा की भी पूर्ति हो रही है, और आपको कोई लज्जा नहीं आ रही। और उस बच्चे का जो शाश्वत भविष्य है उसके बारे में बच्चे से चार वाक्य बोलने आपको शर्म आ रही है। धिक्कार है आपके विश्वास के ऊपर, धिक्कार है आपके समर्पण के ऊपर। काहे को प्रभु यीशु को मुक्तिदाता ग्रहण कर लिया, काहे को ये बच्चे पैदा कर दिए जिनके प्रति इतनी लापरवाही दिखा रहे हो। लेकिन अफसोस की बात यह है कि 21वीं शताब्दी में ऐसे बहुत सारे माँ-बाप हैं जो बच्चों के साथ आराम से बैठकर शरीर की अभिलाषा और मन की अभिलाषा पूरी करने में कोई हिचक नहीं होती है, लेकिन बच्चों के शाश्वत भविष्य के बारे में बच्चों से चार वाक्य कि बेटा हम सब पापी हैं और यदि हम प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण नहीं करेंगे तो नरक जाएँगे, ये बोलने में लज्जा आती है।
बहुत ही शर्म की बात है, लेकिन जानते हैं, आप जानते हैं इसका क्या कारण है? जिस समाज में बुराई की इज्जत की जाती है, उस समाज में अच्छाई लज्जा का विषय बन जाती है। मैं फिर से बताना चाहता हूं, जिस समाज में जो बुरा है, जो हीन है, जो मलिन है, जिस समाज में इन चीजों की का आदर किया जाता है, जिस समाज में लुच्चे, लफंगे और छिनालों का आदर किया जाता है, हमारे बहुत सारे सीरियलों में ऐसे लोगों का आदर किया जाता है, तो ऐसे समाज में रहते हुए यदि मेरे और आपके अंदर भले और बुरे को पहचानने की मैच्योरिटी या पक्वता नहीं है, तो हम बुराई को बुराई समझने के बदले और बुराई को बुराई कहने के बदले हम उस बुराई में रम जाएंगे, जम जाएंगे। जैसे सुअर मल देखता है तो मल के अंदर जाकर लेट जाता है, उसी तरह से भले और बुरे को पहचानने की यदि हमारे अंदर ताकत नहीं है, पक्वता नहीं है, तो हम उसी बुराई में लोट लगा लेंगे। और यदि उस बुराई में एक बार लोट लगा लेंगे तो बुराई हमको, हम हर चीज से, हर तरह से उसका अनुमोदन करने लगेंगे। जो माँ बाप ऐसा करते हैं, वे माँ बाप बुराई को बुराई नहीं कह पाएंगे, अच्छाई को अच्छाई नहीं कह पाएंगे, और इसलिए अपने बच्चों के साथ प्रभु यीशु का शुभ संदेश शेयर नहीं कर पाएंगे। ये एक बहुत बड़ा पतन है जो 21वीं शताब्दी में हम देख रहे हैं, और इसका रिजल्ट भी मैंने देखा है। कई बार बच्चे जब गलत भाषा, गंदी भाषा, अनुचित भाषा का उपयोग करते हैं, जब वे इस तरह के वस्त्र पहनते हैं जो अनुचित है, और जब उनके माँ-बाप को बताया जाता है तो तुरंत उनका जवाब होता है कि क्या नुकसान है ब्रदर। ये जो क्या नुकसान है, ये बहुत सारे पापों को ढांपने के काम आता है। कैसे पाप? ऐसे माँ-बाप जिनके रीढ़ की हड्डी मिसिंग है, ऐसे माँ-बाप अपने बच्चों के पाप और कुकर्म, कुकर्म को ढांपने के लिए यूज करते हैं।
और कल को जब ये बच्चे कुकर्मी बन जाते हैं, तब दौड़े दौड़े प्रचारक के पास आते हैं कि पाँच मिनट का ऐसा कोई फॉर्मूला बता दीजिए कि जिससे बच्चा सही हो जाए। पिछले दिनों एक भाई ने मुझे फोन किया। विषय यह था, मेरे रिश्ते में फलाना भाई शराबी हो गया है, आप जरा उसको एक कॉल कर लेना, उसको यह नहीं बताना कि मैंने आपको बुलाया है, उसको यह भी मत बताना कि आपको यह मालूम है कि वो शराबी है, बस आप तो दस मिनट उससे बात कर लीजिए और उसके शराब पीने की आदत छुड़ा दीजिए। ऐसा थोड़ी होता है जीवन में। ऐसा किसी व्यक्ति को बुराई से ऐसे थोड़ी हटाया जाता है। वो बुराई में क्षण भर में थोड़ी फंसता है और इसलिए उसको बुराई से भी क्षण भर में थोड़ी हटाया जा सकता है। और यदि वो बुराई में फंसता है तो उसके माँ बाप उसके साथ साथ अनुमोदन और करते हैं, और जब वो बच्चा बर्बाद हो जाता है तो उसके बाद यदि बच्चे को लेके दौड़े दौड़े मेरे पास आते हैं कि वो शास्त्री अंकल बच्चा जो है पूरी तरह से बर्बाद हो गया है, आप जरा उससे पाँच मिनट बात कर लीजिए। ऐसे लोगों के साथ सही व्यवहार क्या होना चाहिए? ऐसे माँ बाप को लात मार के घर के बाहर कर देना चाहिए, लेकिन एक मसीही के लिए व्यवहार उचित नहीं है। इसलिए मैं स्वागत करता हूँ, लेकिन माँ बाप को ये बताए देता हूँ कि 25 साल में आपने जिस बच्चे को बर्बाद किया, आप चाहते हैं पाँच मिनट में मैं उसको फिक्स कर दूँ, ऐसा नहीं हो सकता है। उस बच्चे को यदि वापस रास्ते पे लाना होगा तो उसे काफी समय मेरे पास छोड़ना होगा। इतना ही नहीं, मैं तुम दोनों माँ बाप से जो बोलूँगा ये तुम दोनों को करना होगा, और इस तरह से दो से तीन साल लगेंगे। दो से तीन साल सुनने के बाद हाय हाय, दो से तीन साल, जल्दी से कुछ नहीं हो सकता क्या? फिर से मुझे बताना पड़ता है कि 25 साल तुमने लगाए उसको बर्बाद करने के लिए, 25 साल तुमने अपने रीढ़ की हड्डी जो है वो किसी और को गिरवी लगा, रख, रख दी थी, और अब तुम दौड़ के दौड़ के आए हो कि बच्चे को पाँच मिनट में फिक्स कर दीजिए, नहीं हो सकता है। तो आज मेरा जो सबसे महत्वपूर्ण पाठ है वो ये है कि बीसवीं शताब्दी तक जीवन का वृक्ष क्या है, मृत्यु का वृक्ष क्या है, इसको दुनिया भी जानती थी।
दुनिया के लोग मृत्यु के वृक्ष का चुनाव करते थे, लेकिन वे लोग खुल के बोलते थे कि ये मृत्यु का वृक्ष है। लेकिन इक्कीसवीं शताब्दी में दुनिया मृत्यु के वृक्ष का अनुमोदन करती है, इसलिए जीवन का वृक्ष जो है वो घिनौना पात, घिनौनी चीज बन गई है। और सबसे अधिक अफसोस यह है कि बहुत सारे मसीही लोग भी इसी तरह से सोचने लगे हैं। यदि आपको लगता है कि आदम और हव्वा की जो चरित्र कथा है वो दो मिनट में बता के खत्म करनी है, ऐसा नहीं है। उसमें पचासों पाठ छुपे हुए हैं। पहले माँ बाप इन सब पाठों को समझे, तब बच्चों को। बच्चों को क्या बताना है ये भी मैं प्रभु ने मदद की तो आपके सामने बताऊँगा। लेकिन आज जो लोग शादी करने जा रहे हैं या जो शादी कर चुके हैं, एक बच्चे के इंतजार में हैं, या जिनके बच्चे छोटे हैं, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, डायरी नहीं है तो बड़ी देर हो गई है, जल्दी से जल्दी से जल्दी से एक डायरी का इंतजाम करो। जो लोग इस उम्र से आगे निकल चुके हैं उनसे भी मैं उनको याद दिलाना चाहता हूं, प्रभु के वचन की शिक्षा देना तो जीवन भर का कार्य है। आप भी डायरी ले लें और प्रभु के वचन से जो प्रकाश मिलता है उसको नोट करना आरंभ करें। इन सब बातों को समझने के लिए और इन सब बातों के द्वारा अनुग्रह पाने के लिए प्रभु आप में से सबकी मदद करे। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।